भुटने की चोट ना होती तो वहाँ पे ये गोल्ड मेडल के भी प्रबल दावेदार थे और यहां भी ब्रॉंज यहां भी गोल्ड मेडल के प्रबल दावेदार है और दर्शकों का कोलाहल सुनिए, शोर सुनिए, समर्थन सुनिए जो इस स्टेडियम में बैठे हैं और आप जो घर पे बैठे हैं, सोशल मीडिया पे अपना प्यार दिखाईए समर्थन कीजिए भारती अथलीट्स का गोल मेडल मैच तक पहुंचे जरूर है लेकिन बजरंग के सामने अभी तक ओ, बजरंग का सिंगल लेग अटेक है दोस्तों क्या यहां से टेकडाउन बना पाएंगे एक पॉइंट तो बजरंग का पका है क्योंकि एक्टिविटी टाइम में मैक नियल को कुछ नहीं मिला मैक नियल को अब अपना डिफेंस बहतर करना पड़ेगा क्योंकि बजरंगी भाई जान जब आपको पकड़ ले तो छोड़ते नहीं है अब तक अच्छा मैच डिफेंस है मैक नियल का अब तक इन्होंने वो छिपकली वाला डिफेंस किया है बहुत एच्छार बजरंग पुनिया जैसे शक्ति शाली पहलवान के सामने आप इरानी टेकनिक से बज जाओ बांधने ही नहीं दो ये कबिले तारीफ है कनेडियन रेसलर बजरंग पुनिया को यहाँ पर सचेत रहना चाहिए और उसके बाद डिफेंस बजरंग का पूरी तरह से जैसे एक लिजर्ड चिपकली चारो लिंब चिपका लेती है दिवार पे रेसलर भी दोनों हाथ पैर चिपका लेती है मैट पे तक ही ज़्यादा पॉइंट ना दें इसलिए इसको लिजर्ड डिफेंस कहते हैं यहाँ लेक अटैक सिंगल लेक अटैक बजरंग का है क्या गिरा के टेक डाउन बनवा पाएंगे यह टंगडी लगाई लेकिन पोजीशन क्या बाहर जाके एक पॉइंट मिलेगा फिल्कुल एक मिलेगा लेकिन यहाँ पर दो की भी मांग रहेगी क्योंकि टेक डाउन किया और दो अंक यहाँ पर दिये हैं चटा गोल्ड भारत की पहुंच में है और बजरंग अभी तक लेग अटैक नहीं करने दे रहे मैक नियल को उल्टी गिंती शुरू कीजिए कितने सकंड बाकी है एक दो पॉइंट और पजरंग पुनिया कोउस टेक डाउन के साथ पॉइंट की लीड दो सकंड से कम का टाइम बाकी और छटा गोल्ड मेडल चटा गोल्ड मेडल भारत का बजरंग पुनिया में दिलवाया है कुष्टी में दिलवाया है रस्लिंग का पहला गोल्ड मेडल मुबारक बजरंग विल्कुल हम जैसी बात कर रहे थे अंतिम सेकंड में भी बजरंग प्राइंट लेने से नहीं चुकेंगे और बजरंग ने अपना नाम के अनुकूल अपना प्रभाव दिखाया है स्वाण पदक जीता है अपना स्वाण पदक डिफेंड कर लिया है बजरंग ने 2022 कॉमनवेल्ट गेम्स में भारत का चटा गोल्ड मेडल 20 वाँ टोटल मेडल भारत को मिल चुका है 65 किलोग्राम भार वर्ग में बजरंग पुनिया भारत के लिए गोल्ड